जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेर स्वागत है आप सबका अपने YouTube channel commando academy पर। दोस्तों आज का हमारा वीडियो स्पेशली ssc gd के फिजिकल को लेकर है। आप सबको पता है ssc gd से संबंधित जो फिजिकल के नोटिस है आप सबने देख लिए होंगे, उनमें कितनी सच्चाई है, क्या वो रियल नोटिस है, क्या आपका तेईस नौ से फिजिकल शुरू होने जा रहे हैं, क्योंकि आज जो तारीख है वो है चार नौ, यानी आगे बीस दिन बाद में क्या आपका फिजिकल शुरू होगा। साथ में ही उसमें और भी कई प्रकार की जो चीजें हैं वो ऐड की गई है कि इस बार हो सकता है फिजिकल के साथ में आपका मेडिकल भी हो। टोटल जो तिथियां हैं वो उसमें ऐड कर दी गई है। आपके मन में भी ये संदेह होगा और आप भी इंतजार कर रहे होंगे मेरे इस वीडियो का, क्योंकि आप सब जितना मेरे पे विश्वास दिखाते हैं उसी विश्वास के साथ मैं वीडियो बनाता हूं और आपको चीजें बताता हूं कि ये इनमें से कौन सी रियल है कौन सी है फेक। आप सब इसके बारे में बहुत प्रकार के वीडियो देख चुके हैं। तो चलिए हम करते हैं इसका डीएनए टेस्ट कि कौन सा सच और कौन सा झूठ है। ठीक है भाई लाडलो, साथ ही एक चीज और बता दूं आपको, कई बार मेरा वीडियो आने में समय लग जाता है। आपको करना क्या है, किसी भी प्रकार के कोई भी नोटिस आपको चाहिए, मान के चलिए जैसे ये नोटिस अभी आए हैं या आपके पास में अवेलेबल नहीं होते, जो सेंटरों की लिस्ट है वो चाहिए, या किसी भी प्रकार का किसी भी भर्ती का कोई भी नोटिस चाहिए ना, एक साइट का नाम बता रहा हूं, उसको नोट कर लो, रोजगार वाला डॉट इन। इस साइट पर जाना है, आप ssc gd के ये नोटिस आप डाउनलोड कर सकते हैं, आने वाली जो नोटिफिकेशन है वो भी डाउनलोड कर सकते हैं, फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं, और भी कोई भी विवादित जो डॉक्यूमेंट्स है वो आपको वहां अवेलेबल हो जाएगा। जब भी आपके मन में ये आए कि ये नोटिस मैं कहाँ देखूं, तो सर्च कर लेना रोजगार वाला डॉट इन। ठीक है लाडलो, वहां पर ये सारे नोटिस मिल जाएगी, इनकी सच्चाई भी मिल जाएगी। तो फिलहाल अभी के हिसाब से जो नोटिस है ये आपने देखा होगा, पहला जो नोटिस है आपके सामने जो आ रहा है, अभी आपको थोड़ा क्लियर कम हो रहा, तो मैं पेन की सहायता से आपको बता देता हूं। सबसे पहले इसमें क्या लिखा हुआ है, थोड़ा सा चलिए आगे बढ़ते हैं हम और बताते हैं आपको। ये फिजिकल को लेकर ही लिखा हुआ है, date of notification exam issue चौबीस ग्यारह दो हजार तेईस, शेड्यूल किया गया, कब से किया गया है, चौबीस ग्यारह दो हजार तेईस से। Declare of result written exam का दस सात दो हजार चौबीस, यानी दस तारीख को आपका जो रिजल्ट एग्जाम का जो रिजल्ट आया था ये उसको लेकर डेट दी गई है। साथ में declaration to PSTP without RPEd तेईस आठ दो हजार चौबीस, कंडक्ट पीएसटी पीईटी डीवी यानी documents verification, physical efficiency test, physical standard test, और आगे लिखा है डीएमई एंड आरएमई यानी री मेडिकल टेस्ट भी इसमें शामिल कर दिया गया। टोटल थर्टी नाइन डेज के अंदर, जो कि तेईस नौ से तेईस नौ दो हजार चौबीस से शुरू होंगे, आठ ग्यारह दो हजार चौबीस तक आपके ये चलेंगे भाई। इसमें जो मुख्य चीजें देखनी है, जो रिजल्ट की वो डेट तो आ रखी है, लेकिन इसमें जो मुख्य डेट है वो इस गोले में मैंने यहाँ पर देखो ये रही है, आपको दिख रही होगी, गोला थोड़ा ऊपर नीचे हो गया होगा, ये देखो, यानी conduct of PST PET DV यानी documents verification, DME and RME.
By CAPF AR thirty nine days, यानी तेईस नौ से इसमें बताया गया कि आपके शुरू होंगे, जो कि आठ ग्यारह तक चलेंगे। सौ कैंडिडेट यानी सातों दिन बुलाए जाएंगे हर एक सेंटर पर, एक दिन के ऐसे सौ। और जो कैंडिडेट होंगे जो लिस्ट है लाड दो, वो भी नीचे आपने देखा होगा ये जारी कर दी गई है कि ये इन सेंटरों पे इस बार फिजिकल होगा। टोटल जो ये जारी किए गए हैं अलग अलग सेंटर, उनकी लिस्ट यहाँ जारी की गई है। बीएसएफ को दिए गए तेईस सेंटर, सीआरपीएफ को 25 सेंटर, सीआईएसएफ को 22 सेंटर, आईटीबीपी को 19 सेंटर, असम राइफल को 9 सेंटर, टोटल 105 सेंटरों पर आपके फिजिकल होंगे। कितने सेंटरों पर? 105, 105 सेंटरों पर आपके फिजिकल होंगे। तो इस नोटिस में कितनी सच्चाई है? अब बात आती है ये, क्या ये बात सही है कि ये नोटिस बिल्कुल सत्य है कि इसके हिसाब से होगा? ठीक है, इसमें आगे की डेटें भी दी गई है कि आगे जो 10 दिन में यहाँ पर थोड़ा सा ब्लर टाइप का दिख रहा है, मैं पूरा नहीं पढ़ पा रहा हूँ, लेकिन लिखा हुआ है कुछ रिजल्ट ओ पीएसटी, यानी उसका पीएसटी रिजल्ट नौ ग्यारह को, मतलब आपका फिजिकल का रिजल्ट भी आ जाएगा। और इक्कीस ग्यारह तक आपके शायद मेडिकल या रीमेडिकल का कुछ लिखा हुआ है। तो ये जो नोटिस है, वैसे तो मैं अगर आप मेरे से दिल की बात पूछो तो मुझे ये ज़्यादा सही नहीं लगता है। इस प्रकार का नोटिस इशू नहीं होता है, जहां तक मुझे लगता है। नोटिस ऐसा नहीं आता। नोटिस जो एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आता है ना, वैसा आता। अगर ये कोई डिपार्टमेंटली नोटिस है, हमेशा आपको एक दावा किया जाता है ये डिपार्टमेंटली नोटिस है, डिपार्टमेंट डिपार्टमेंटली नोटिस बाहर क्यों आएगा? नहीं आएगा। डिपार्टमेंटली नोटिस से कोई फर्क भी नहीं पड़ेगा एसएससी को। एसएससी खुद के नोटिस पे काम करती है। तो इसको सही माने या गलत, इसमें दो चीज है। सही तो इसलिए मान लेना है कि क्या पता आपके तेईस तारीख से फिजिकल शुरू हो जाए, तो फिजिकली तौर पर आपको इसके लिए तैयार हो जाना है। तेईस नौ से हो सकते हैं फिजिकल शुरू हो, क्योंकि टाइम भी हो गया है फिजिकल को, तो पूरे पूरे चांस है कि फिजिकल शुरू हो जाए। ठीक है, उस कंडीशन में हो सकता है कि बाद में ये नोटिस ठीक भी पाया जाए, लेकिन जब तक एसएससी की ऑफिशियल साइट पर ये नोटिस नहीं आ जाता। दूसरी बात कि एडवांस में ये घोषणा की नहीं जाती कभी भी कि इस डेट को इसका रिजल्ट जारी होगा या इस डेट को ये होगा। इसके अनुसार तो सब कुछ कर दिया कि उनचालीस दिन में आपका लिखा हुआ कि आठ ग्यारह तक, यानी आठ नवंबर तक आपका फिजिकल होगा, उसके दस दिन बाद में रिजल्ट आ जाएगा, उसके दस दिन में मेडिकल हो जाएगा। कई लोग दावा कर रहे हैं साथ में फिजिकल मेडिकल एक साथ होगा। इस चीज की कतई पॉसिबिलिटी नहीं है ssc gd में कि फिजिकल और मेडिकल साथ में हो जाए। पहले फिजिकल होगा, ये मान के चलना आप, ध्यान रखना, पहले फिजिकल होगा और फिजिकल होने के बाद फिजिकल का रिजल्ट आएगा।
और रिजल्ट आने के बाद जब रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद मेडिकल शुरू होंगे, और मेडिकल में भी लगभग एक महीने का समय लगता है, दस दिन में मेडिकल कंप्लीट होता नहीं है, ठीक है। हाँ ये जरूर है मेडिकल के साथ में रीमेडिकल पिछली बार से ही साथ में शुरू कर दिया गया था, जो रीमेडिकल है वो साथ ही शुरू कर दिया, जिस दिन मेडिकल होगा उसी दिन रीमेडिकल होगा। तो भी हम कम से कम माने, लगभग मान के चलिए आप जो मेडिकल होना है वो इस भर्ती में एक लाख बीस तीस हजार बच्चों का मेडिकल होना है, तो उसमें समय लगेगा, बीस से पच्चीस दिन का समय तो कम से कम लगेगा, उससे जल्दी कर पाना पॉसिबल नहीं है, इतना समय तो लगेगा। तो ये जो नोटिस है ना, ये मेरा इसमें जो राय है वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट की है, मैं इसको ज़्यादा वास्तविक नहीं मानता हूं। हो सकता है कि वास्तविक निकल जाए बाद में, या इसमें से कुछ चीज़ें निकल जाए, पूरी चीज़ें तो इसमें सही नहीं है, ये तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट बता देता हूँ। इसको मैंने पढ़ा है, अभी स्क्रीन पे थोड़ा कम दिखाई दे रहा है। बाकी इसमें जो लिखा हुआ है कि भाई ये declaration of conduct PST without RFID लिखा हुआ तेईस आठ, यानी जो तेईस आठ गई थी उसको, तो यही गलत है, तेईस आठ को ऐसा कुछ हुआ ही नहीं था, समझ गए ना। इस नोटिस को मैं तो लगभग लगभग रेड जोन में ही लेता हूं, मेरा जो अनुमान है या मेरा जो आज तक की जो सीख है या जो भी कुछ मैं मानता हूं, लेकिन फिर भी आप अपनी तरफ से तैयार रहिए, क्या पता ये सही निकल जाए, क्योंकि कई बार ऐसा में हुआ है। एक बार ऐसा हुआ था कि एक दिन पहले लेटर आया था, एक नोटिस हुआ था, सब उसको फेक बता रहे थे, अगले दिन ओरिजिनल वही आ गया वेबसाइट पर। हाँ ये बात भी सही है, तो क्या पता कल को वेबसाइट पे यही देखने को मिल जाए, इस चीज की भी पॉसिबिलिटी। इसीलिए मैं सौ परसेंट श्योर होकर इसको डिनाई नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि पिछले उस जो वो नोटिस आया था उसको मैंने सौ परसेंट डिनाई किया था कि ये ऐसा नोटिस हो नहीं सकता, अगर नोटिस है तो वायरल नहीं हो सकता, वायरल है तो वेबसाइट पर नहीं आ सकता, अगले दिन आ गया था, ठीक है। तब मैंने उस दिन भी मैंने बोला कि हाँ हो सकता है, तो कुछ चांस रहते हैं जब आपको लगता है आप सौ परसेंट सही है तो भी कम से कम दो पाँच परसेंट आप ये मान के चलिए कि क्या पता आप सही ना हो, गुंजाइश जरूर रखिए। तो उसी प्रकार की गुंजाइश रखता हूँ। हाँ फिजिकल की जो डेट है, हमेशा ही आज तक तुमने जितने भी फेक नोटिस देखे ना, उनमें अनुमानित डेट बहुत अच्छी होती है, बीस दिन आगे की होती है, तो उससे क्या विश्वास हो जाता है। वैसे मैं आपको बता दूं, जैसे फिजिकल का आप सबको पता है रिजल्ट आ चुका है, admit card जारी होने डायरेक्ट, और एक नोटिस आना है कि इस स्थिति से आपके admit card जारी होंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं। पहले एक नोटिस आएगा एसएससी की वेबसाइट पर, ठीक है, उसके और जो आपका फिजिकल रहेगा उसके बीच में कम से कम पंद्रह दिन का गैप होना चाहिए। अगर आपके आठ तारीख तक ऐसा नोटिस आ जाता है ऑफिशियल वेबसाइट पर, इसका मतलब तो इसको हम सत्य मान सकते हैं, अन्यथा नहीं। अगर आठ दस तारीख तक कोई भी नोटिस या कुछ भी नहीं आता है admit card, तो किसी भी कंडीशन में तेईस तारीख से आपके फिजिकल शुरू नहीं होंगे, क्योंकि कम से कम पंद्रह दिन का गैप तो रहेगा ही रहेगा।
क्योंकि एसएससी को खुद को पता है कि उनके सेंटरों पे जो बच्चे जाते हैं फिजिकल देने के लिए वो बहुत दूर दराज के होते हैं, उनमें बहुत गैप होता है, ट्रेवलिंग का लिए उनको करना पड़ेगी व्यवस्था, समझ गए। तो और ये जो सेंटरों की लिस्ट है ये हंड्रेड परसेंट सही है, हो सकता है पिछली भर्ती की उठाई हो किसी ने, क्योंकि सेंटरों की लिस्ट यही रहती है, सेम लगभग लगभग यही सेंटर रहते हैं जहां पर ये कार्रवाई होती है। सेंटरों की लिस्ट बिल्कुल सही है भाई, सेंटरों की लिस्ट में कोई संदेह नहीं है और इसके चांसेस मुझे कम लग रहे हैं, क्या पता सही हो भी जाए। मैं अपना आइडिया भी बता दिया हूँ, साथ में ये भी आपको बता दिया हूँ कि तेईस तारीख को आपको अपनी तरफ से प्रिपेयर्ड रहना है फिजिकल करने के लिए, ठीक है, क्योंकि अगर ये नोटिस सही नहीं है तो कोई और नोटिस आएगा, लेकिन फिजिकल आपके सितंबर के महीने में शुरू होने के चांसेस पूरे हैं भाई, नब्बे परसेंट सौ परसेंट के आसपास मान सकते हो। मान लो ये नोटिस सही है या नहीं है, इसकी पात्रता हम छोड़ देते हैं, लेकिन चांसेस आपके पूरे हैं कि फिजिकल आपका सितंबर के अंतिम वीकों में शुरू हो जाए। तो इसलिए अपने आप को तैयार रखिए। और साथ ही अगर आपको किसी भी नोटिस के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए, इसके लिए मैंने आपको वेबसाइट बता दी है रोजगार वाला, वहां पर इसके बारे में पूरा डिटेल में लिखा हुआ भी मिल जाएगा और ये सारे नोटिस आपको वहां अवेलेबल भी हो जाएगी अगर किसी को डाउनलोड करना है तो। ठीक है लाडलो, जय हिंद, जय भारत।